दोस्तों, अगर आप YONO SBI की मदद से अपना CIF number पता लगाना चाहते हैं तो किस तरह से पता लगा सकते हैं? तो देखिए, सबसे पहले आपको YONO SBI application में लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको कैसे CIF number पता चलेगा? लॉगिन करने के बाद आपको अकाउंट में चले जाना है। अकाउंट में जब आप जाएंगे तब आपको यहाँ से आप स्टेटमेंट निकालना पड़ेगा, उसमें ही आपका जो CIF number है वो लिखा रहता है। अब यहाँ पे जा कर के आपको जो है सबसे पहले एरो पर क्लिक कर देना है और ट्रांजैक्शन वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद अब आपको क्या करना होगा, यहाँ से जो है कितने भी दिन का आप स्टेटमेंट निकाल लेंगे, चाहे एक महीने का चाहे जो है दस दिन का। तो बस यहाँ पर जो है क्लिक कर देंगे इसके ऊपर, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए सर्च बना हुआ है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आगे लास्ट टेन ट्रांजैक्शन, तो मुझे लास्ट टेन ही निकालना है, बस मुझे अपना जो है CIF number चाहिए। तो बस आपको क्या करना है, ये देखिए डाउनलोड का ऑप्शन बन के आ रहा है, या फिर आप ईमेल पर भी मंगा सकते हैं। तो यहाँ पे हम डाउनलोड वाले ऑप्शन पर ही क्लिक कर देते हैं। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो ये आ गया है। अब जो पीडीएफ है वो पीडीएफ कैसे आप खोलेंगे, तो पीडीएफ को आपको खोलने के लिए यहाँ पे दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। एक तो आपकी जो डेट ऑफ बर्थ उसकी ज़रूरत पड़ेगी और एक आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर की ज़रूरत पड़ेगी। SBI bank में आपका जो भी नंबर डला हुआ है उसके लास्ट के फोर डिजिट आपको चाहिए। जैसे एग्जाम्पल के रूप में यहाँ पे दिखाया गया है कि जैसे किसी के नंबर ये है तो लास्ट के फोर नंबर यहाँ पे ले लिए और उसके बाद डेट ऑफ बर्थ आपकी जो भी हो उसके आगे के जैसे महीना और डे ले लेंगे। जैसे यहाँ दिया गया है किसी का दो पाँच इक्यानवे, तो दो ले लिया, पाँच ले लिया। अब यहाँ पे दो पाँच लिया, लेकिन क्या है ना कि आगे दो है तो आगे जीरो लगा देंगे, अगर बारह होता तो आगे जीरो न लगता, ठीक है, इस हिसाब से। तो यहाँ पे पूरा आप डेट ऑफ बर्थ लिख देंगे, एट the rate लगाएंगे, फिर मोबाइल नंबर के लास्ट के फोर डिजिट डाल के ओके कर देंगे तो ये गायब हो जाएगा। अब आपको फाइल मैनेजर में इसको ओपन करना होगा। तो देखिए आपको अपने मोबाइल में सब फाइल मैनेजर सर्च कर लेना है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद थोड़ा सा यहाँ पे आप क्या करेंगे, रिफ्रेश करेंगे फाइल मैनेजर में। जैसे रिफ्रेश करेंगे तो आपका जो ये डाउनलोड है यहाँ पर डाउनलोड हुआ है, तो इस पर क्लिक करके ऐसे ही आपको पासवर्ड बना के यहाँ पर डाल देना। जैसे आप पासवर्ड डाल, अब जो आपका स्टेटमेंट का पीडीएफ है वो ओपन हो जाएगा। अब CIF number यहाँ पर आपको कहाँ पर पता चलेगा, तो देखिए यहाँ पर सब कुछ दिया गया है, जैसे अकाउंट नंबर, ठीक है, ब्रांच, ये सब दिया गया है। थोड़ा सा स्क्रॉल करके यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे ये दिया गया है CIF number, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे CIF number और यहाँ पर CIF number आपको मिल जाएगा, क्योंकि ये नीचे IFSC code है, उसके ऊपर ये CIF number यहाँ पर आपको ये रहा CIF number. थोड़ा सा मैंने इसको ब्लर कर दिया है, तो आप अपने में देखें तो आपको यहाँ पर जो है CIF number मिल जाएगा। इस तरह से YONO SBI application की मदद से आप अपना CIF number पता लगा सकते हैं।